अभ्यास चौदह, साठ शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। आदरणीय शिक्षा मंत्री महोदय, मैं छात्र संघों के संबंध में अपने कुछ विचार व्यक्त करना चाहता हूँ। आज का नवयुवक छात्र विश्वविद्यालयों पर अधिकार प्राप्त करने के लिए आंदोलन कर रहा है। उस समूची शिक्षा पद्धति के ढांचे को बदलने के पक्ष में है और उसकी यह मांग आज की आवश्यकता को देखते हुए समीचीन जान पड़ती है, क्योंकि आज की शिक्षा का जीविका से संबंध छूट सा गया है। छात्र आंदोलन की स्वर्ण जयंती के अवसर पर क्रांतिकारी कदम उठाया जा सकता है। सारे देश के विश्वविद्यालयों के छात्र संघों को प्रतिवर्ष एक करोड़ रुपया मनमाने रूप से व्यय करने के लिए मिलता है। यह एक बड़ी धनराशि है। गांधी जी ने देश से कहा था कि मुझे एक करोड़ रुपए और एक लाख स्वयंसेवकों को दो तो मैं देश स्वतंत्र करा दूंगा। आज के छात्र संघ के पास एक करोड़ से भी ज़्यादा रुपया और दस लाख से भी अधिक स्वयंसेवक हैं। युवा छात्रों को अवसर देना चाहिए कि वे ही शिक्षा का नया संविधान तैयार करें।
वे ही पदाधिकारियों की नियुक्ति तथा पाठ्यक्रम का निर्माण करें। इसके लिए छात्र संघ का अधिवेशन बुलाया जाए, जिसमें उच्च वर्ग, उच्च मध्य वर्ग, मध्य वर्ग, निम्न मध्य वर्ग और निम्न वर्ग के तीस वर्ष से कम आयु के प्रतिनिधि छात्र छात्राओं का उचित प्रतिनिधित्व हो। सब मिलकर संविधान और आचार संहिता तैयार करें। उस संविधान और संहिता के अनुसार शिक्षा प्रदान करने वाले कुछ विश्वविद्यालय उन्हें सौंप दिए जाएं और शेष विश्वविद्यालयों के आंदोलनकारी छात्रों को उसी विश्वविद्यालय में भेज दिया जाए। इस प्रकार छात्रों का आंदोलन समाप्त हो जाएगा। अन्य विश्वविद्यालय छात्र आंदोलन से बच जाएंगे और शिक्षा पद्धति की नई प्रयोगशाला भी तैयार हो जाएगी। किंतु इस कार्य में कुछ समय लग जाएगा। तब तक आंदोलनकारी छात्रों को नियमों का पालन करना अनिवार्य बना दिया जाए।